नमस्कार दोस्तों, BIDEN ने Secretly ट्रंप की टीम को ज्वाइन कर लिया है और ये ऐसी ट्विस्ट इलेक्शन के अंदर आ रही है जिसका कोई हिसाब ही नहीं है। आप देखिए, ये तो आजकल तो मुझे लगता है इसने ट्रंप की जो कैप है मेक अमेरिका ग्रेट अगेन उसको डाल भी लिया है। और इसके पीछे रीजन क्या है कि BIDEN अपनी Kamala Harris जो कि जीरो है नंबर 1 दुनिया में, उसको पहले तो वाइस प्रेसिडेंट बना दिया। अब कोई रीजन होगा क्योंकि वो बार बार उसको बोल भी देता था कि Kamala Harris मेरी वाइफ है, उन्होंने कई बार ये डिक्लेयर भी किया है, तो हो सकता है इसीलिए उसको वाइस प्रेसिडेंट बना भी दिया था, जबकि उसको एक स्पीच भी देनी नहीं आती है। 32 डेज, 32 डेज, भाई 32 डेज जो है 10 बार बोल दिया उसने अपनी एक लाइन के अंदर। ये तो हालत है Kamala Harris, इसलिए उसकी मदर ने नाम उसका कमाला नहीं है, कमली है, कमली हैरिस, तो ये रखा था। अब आते हैं कि सरप्राइज जो है पूरा इलेक्शन साइकिल का पूरा फुल ऑफ सरप्राइजर्स, शॉकर्स हैं कि क्या प्रेसिडेंट जो BIDEN ने ट्रंप की साइड लेनी शुरू कर दी है। आपको लगेगा यार कोई मैं कॉन्स्पिरेसी शुरू कर रहा हूं, बट BIDEN ने एक रिमार्क दिया जहां पर जो पॉलिटिकल इनसाइडर्स हैं उन्होंने सोचना शुरू कर दिया कि क्या प्रेसिडेंट या तो पागल हो गया है, पागल तो पहले ही था क्योंकि बोलते बोलते भूल जाता है कि वाइफ कौन है, वो खुद भी प्रेसिडेंट है कि नहीं है, वो कभी बोलता है यूक्रेन का प्रेसिडेंट कौन है, पुतिन है। तो यहां तक तो उसने गलतियां करी हैं, लेकिन ये गलती जो अभी BIDEN ने करी है ये ऐसा लगता है कि जैसे वो Kamala Harris के अगेंस्ट काम कर रहे हैं और उसके कैंपेन को सैबोटाज भी कर दिया। और ऐसा लगता है एक और चीज कि वो जान जान बूझकर ट्रंप को सपोर्ट करने के ऊपर लगे हुए हैं, वो भी कब, जब इलेक्शन से सिर्फ 3 या 4 दिन रह गए हों। अब हो क्या रहा है, इसको हर एक चीज को आराम से ब्रेक डाउन करते हैं। दोस्तों, BIDEN ने बोला कि आधी कंट्री जो है वो Garbage है और इसने एक आउटरेज, इसको आग लगाने वाला काम था वो कर दिया। क्या बोला उन्होंने? उन्होंने बोल दिया कि जो लोग ट्रंप को सपोर्ट करते हैं वो Garbage हैं, यानी कि ट्रंप सपोर्टर्स को Garbage बोल दिया। और बोला भी कब है, जब वो लैटिनो के एक इवेंट में वो बोल रहे थे वहां पर, और पूरे देश में आग लग गई है। यानी कि वो उसका BIDEN का मतलब था कि वो तो सिर्फ ट्रंप के सपोर्टर्स को कंडेम करना चाहते थे, उन्हें बोलना चाहते थे कि आप ट्रंप को फॉलो कर रहे हैं तो आप पागल हैं। और ट्रंप ने भी इसका पूरा का पूरा फायदा उठाया और उठाने के बाद वो एक Garbage ट्रक में बैठ गए और उन्होंने भी स्पीच दे दी। स्पीच भी क्या दी?
How do you like my garbage truck? This truck is in honor of Kamala and Joe Biden.
उन्होंने भी अपना पूरा मौके पे चौका मारा, एक गार्बेज ट्रक में खड़े हो गए और उन्होंने बोल दिया कि ये तुम जो हमें गार्बेज बोलते हो, ये देखिए मैं तो गार्बेज में ट्रक में बैठकर ही गार्बेज ट्रक में काम करने वाले लोगों का ऑनर कर रहा हूं। भाई मुझे एक चीज बताइए, क्या कोई जो सिटिंग प्रेसिडेंट है क्या वो ऐसी बात बोल सकता है ताकि उसका अपना ओपोनेंट जो है
How do you like my garbage truck? This truck.
उसका जो स्टैंड है यानी कि इलेक्शन जीतने का वही खराब हो जाए? और BIDEN ने वही काम किया भी है। रिपब्लिकन जो थे उन्होंने एकदम से अपना गुस्सा निकालना शुरू कर दिया। They try to seize the moment, और उन्होंने बोल दिया कि ये मोमेंट है डिप्लोरेबल्स का, क्योंकि यही काम डिप्लोरेबल्स का हिलरी क्लिंटन ने भी किया था 2016 में इलेक्शन से थोड़ा टाइम पहले। और जो ये ट्रंप की टीम है उन्होंने बोलना शुरू कर दिया, they have declared we are not garbage. और उन्होंने जो BIDEN के रिमार्क्स हैं उसके ऊपर ये भी बोल दिया कि you are attacking half of the country and telling them that we are garbage. अगर तुम्हारा ये हाल है, और साथ में जो इनका आपको याद होगा कि जेडी वेंस जो वाइस प्रेसिडेंट के लिए खड़े हो रहे हैं ट्रंप के साथ, उन्होंने बोल भी दिया कि कमाला, तुम्हारा जो बॉस है जो BIDEN, उसने हमारे सपोर्टर्स को गार्बेज बोला है, अब तुम्हें यही गार्बेज वाले तुम्हें गार्बेज के ढक्कन में डालकर तुम्हें बाहर फेंकेंगे। और यही ट्विस्ट है दोस्तों। ट्विस्ट ये है कि BIDEN की लगती है किसके साथ? ट्रंप के साथ तो लगती लगती है, ट्रंप के जो सपोर्टर्स हैं उनके साथ भी उसे हमेशा ही तकलीफ रहती है डेमोक्रेट्स को, क्योंकि ट्रंप एक नेशनलिस्ट है। वही काम जैसे राहुल गांधी को जय श्री राम बोलने वालों से तकलीफ रहती है, हिंदुओं से, सनातनियों से तकलीफ रहती है, उन्हें भूखे मारने की वो बात बोलता है, वैसे ही BIDEN का और कमला हैरिस का भी वही हाल है। जो लोग अमेरिका से प्यार करते हैं, अमेरिका की वैल्यूज को बचा के रखना चाहते हैं, उनसे इनको सख्त नफरत है। इनलीगल्स को बुलाया जा रहा है ताकि पूरी डेमोग्राफी को चेंज किया जाए। वैसे ही जैसे राहुल गांधी भारत के अंदर डेमोग्राफी चेंज करने के लिए इन कॉकरोचों को बांग्लादेश से, म्यांमार से यहाँ बुला रहा है, उन्हें आते ही राशन कार्ड और आधार कार्ड दिया जाता है। वही काम अमेरिका में भी हो रहा है, इलेक्शंस, ताकि वो कभी हारे ही नहीं। इसीलिए जो ट्रंप को सपोर्ट करते हैं उन्हें बोल दिया इन्होंने, you should be ashamed yourself कि आप ट्रंप को सपोर्ट कर रहे हैं। वैसे ही जैसे हम सनातनियों को भारत में बोला जाता है, आपको शर्म आनी चाहिए कि आप मोदी जी को सपोर्ट करते हैं। यही राहुल गांधी की और इसका जो पूरा राक्षसों की जो सेना है 30 करोड़ जिहादियों की, ये सभी यही बोलते हैं। अब तो इनका जिहादीपन इतना हो गया कि हमारी दिवाली की लाइटों से इनको तकलीफ है कि देखिए इनकी लाइटें चल रही हैं, हमें पीड़ा हो रही है। लेकिन जब ये बकरीद के ऊपर और जब ये हैप्पी मुहर्रम के ऊपर जब अपने आप को कोड़े मारते हैं कि असली मुसलमान क्यों बन गए, तब इनको तकलीफ नहीं होती, लेकिन हमारी दिवाली से इनको तकलीफ भारत में होती है। वही हाल है जैसे क्रिश्चियंस अभी क्रिसमस मनाएंगे तो इसी डेमोक्रेट्स को, मैं इनको बोलता हूँ डीमन रैट्स, ये राक्षसों की सेना है, चूहों की, इन्हें तकलीफ होनी शुरू हो जाएगी अमेरिका के अंदर भी। और BIDEN ने वही हार्श वर्ड्स इन्हीं लोगों को बोल दिए, अमेरिकन्स को। और ये this statement is going to overshadow Harris का जो पूरा कैंपेन था उसे खत्म कर दिया। यानी कि जो BIDEN है उसने Secretly Kamala Harris को हराने का काम उसने कर दिया है, डिक्लेयर कर दिया है कि वो किसकी टीम का आदमी है, ट्रंप की टीम का। दोस्तों, टाइमिंग इंपॉर्टेंट होती है पॉलिटिक्स के अंदर और इलेक्शंस के टाइम पर। आपको याद है लास्ट टाइम बीजेपी ने गलती करी थी, एक स्टेटमेंट दे दिया, हमें आरएसएस की जरूरत नहीं है, हम खुद जीत सकते हैं इलेक्शंस। कितनी भारी कीमत पे करी है हम लोगों ने कि 100-150 सीटें कमाई हैं एक स्टेटमेंट के कारण। और यहां पर BIDEN ने इतना गंदा स्टेटमेंट दे दिया कि पूरा कमला हैरिस का जो कैंपेन है उसे डीरेल कर दिया है। इसकी रेटिंग में इतनी गिरावट आई है इस स्टेटमेंट के बाद कि कमला हैरिस के जीतने के चांसेस बहुत ही कम हो गए हैं। और कमला हैरिस वो अपने आप को पोजीशन कर रही थी as a candidate of change, और बहुत पतले लाइन के ऊपर वो चल रही थी जहां पर उसने कभी भी BIDEN को क्रिटिसाइज नहीं किया। लेकिन BIDEN जानता है कि जब वो प्रेसिडेंट थे तो कमला हैरिस ने कितनी बार BIDEN को कुर्सी से उतारकर खुद प्रेसिडेंट बनने की कोशिश करी है। इसीलिए उसने शायद खुंदक में आकर कि भैया इस लेडी को मुझे इसकी औकात दिखानी है, ये तो जीरो है, इसको खड़ा किया मैंने, मैं खुद जीरो हूं। BIDEN भी सोचता होगा कि भाई मैं तो सबसे बड़ा जीरो हूं, पप्पू हूं, मुझे अगर प्रेसिडेंट बनाया है और ये लेडी जो मेरे से भी बड़ी जीरो है ये मेरी सीट पे आके बैठने की कोशिश कर रही थी, इसको मैं सबक सिखाता हूं। और जो कमला हैरिस की पूरी टीम है, they are worried now. जो कैंपेन के ऑफिशियल्स हैं उन्होंने कंसिडर करना शुरू कर दिया कि क्या हैरिस को बोलना चाहिए कि जो BIDEN ने जो बोला है वो गलत है, लेकिन वो इलेक्शन से 3-4 दिन पहले ये भी बोल नहीं सकती, क्योंकि अगर ये बोलती है it is going to bring their rift on the ground. Kamala Harris की सिचुएशन ऐसी आ गई है कि ना तो वो सपोर्ट कर सकती है BIDEN को, ना उसे क्रिटिसाइज कर सकती है। और BIDEN के जो रिमार्क्स हैं, they are the last thing Kamala Harris needed, सिर्फ 3 या 4 दिन पहले इलेक्शन डे से। तो मेरा अपना क्वेश्चन है आपसे, क्या आपको नहीं लगता कि BIDEN ने जो इतनी बड़ी गलती करी है, जबकि टेलीप्रॉम्प्टर पर लिख कर दिया जाता है उसको कि तूने बेटा ये बोलना है, उसके बाद भी वो गलतियां कर देता है, क्या आपको नहीं लगता कि जो BIDEN की टीम है उन्होंने डेलिबरेटली ये मूव किया है कि कमला हैरिस को हराया जाए? ये थ्योरी या कॉन्स्पिरेसी नहीं है, it is not far fetched जैसी ये साउंड करती है। आपको मालूम है कि जो कू है कमला हैरिस ने करने की कोशिश करी थी अमेरिका के अंदर, कू बोल रहा हूं, BIDEN को हटाने के लिए कमला हैरिस ने कोई भी कसर नहीं छोड़ी थी। And let's not forget, Biden और हैरिस की जो रिलेशंस हैं वो कभी भी स्मूथ नहीं रहे पिछले 4 साल में।
वो बेवकूफ़ों की तरह हंसती रही, सामने आने की कोशिश करती थी तो BIDEN उसे अंडरमाइन पहले भी करता था। और ये स्पेकुलेशन अमेरिका के अंदर बहुत महीनों तक था कि हैरिस जो है वो डेमोक्रेटिक जो पूरी पार्टी में सामने तो आ गई, इवन कि ओबामा भी कमला हैरिस को लाइक नहीं करते थे, उन्होंने भी इसे एंडोर्स बहुत देर के बाद किया था और वो चाहते थे कि कमला हैरिस सामने ना आए, लेकिन BIDEN भी चाहते नहीं थे कि कमला हैरिस आए। इसे प्रेशराइज किया गया कि तुम कमला हैरिस को सपोर्ट करो, क्योंकि डीप स्टेट को पप्पू ही चाहिए अमेरिका के अंदर ताकि उसे कंट्रोल किया जा सके। और कमला हैरिस कैसे किस किस के साथ सो सोकर ये ऊपर तक पहुंची है, ये कोई सीक्रेट नहीं है। तो दोस्तों, यानी कि डेमोक्रेट्स का जीतना अभी थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, ट्रंप के लिए थोड़ा सा रास्ता आसान हो गया है। और BIDEN वो हमेशा अपने जो ओपोनेंट्स होते हैं उन्हें जवाब देता है हमेशा ही। इसकी 50 साल की हिस्ट्री है, वो छोड़ता नहीं है, he never forgets. वो अपने ओपोनेंट्स को अच्छी तरह से सीधा करना जानता है। और उसने भी ये जो गलती करी है सपोजिटली, ये लोग बोलते हैं गलती है, मैं बोलता हूं कैलकुलेटिव मूव है to send Harris a message कि तुम्हारा जो कैंपेन है अब मैं तुम्हें वैसे ही हिट करूंगा जैसे तुमने मुझे हिट करने की कोशिश करी थी। BIDEN अभी भी एक पावरफुल फोर्स है डेमोक्रेटिक पार्टी के अंदर, इसलिए वो अपनी लेगेसी को बचा के भी रखना चाहते हैं और इतनी घटिया औरत को जिसको कमला हैरिस बोला जाता है, इसको सबक भी सिखाना जरूरी था और यही काम BIDEN ने भी किया। BIDEN की जो कमेंट है आउटरेजियस दिखते हैं, लेकिन मेरा अपना मानना है, दोबारा बोल रहा हूं, कि ट्रंप को सपोर्ट करने के लिए उसने ये काम किया, प्लस अपना जो एक हिसाब किताब था कमला हैरिस के साथ रिजेंटमेंट का, उसे भी पूरा कर दिया। और पहली बार आप ये भी बोल सकते हैं कि भी BIDEN जो है ये तो पहली बार तो उसने गलती करी नहीं है, ये भी पप्पू है, हमारे राहुल गांधी की तरह बार बार गलतियां करता रहता है। लेकिन दोस्तों आपको याद रखना पड़ेगा, BIDEN और हैरिस दोनों के बीच में एक इतना डिवाइड था जब ये प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट थे, जिसका जो इनसाइडर्स हैं वो बताते हैं कि पब्लिक आई तक, कि लोगों तक <clears throat> इनकी जो लड़ाई है वो सामने आ गई थी। यानी कि जो पॉलिटिकल सर्कल्स के अंदर जो लोग बात करते हैं, जो काम करते हैं, उन्होंने बोल दिया कि भाई ये जानबूझकर किया गया है, ट्रंप के सपोर्टर्स को जो गाली निकाली है, Garbage बोलने का काम किया है, ये अमेरिकन वैल्यूज नहीं है और ये एक सिटिंग प्रेसिडेंट इतनी बड़ी बात नहीं कर सकता। उसका रीजन है कमला हैरिस का जो वोटर है वो यंग वोटर्स हैं, प्रोग्रेसिव वोटर्स हैं, इन्हीं को गाली निकाल दी।
यानी कि उसके पैरों के नीचे से जमीन खिसकाने का काम किया है BIDEN ने। अब जो BIDEN के सपोर्टर्स हैं वो है बूढ़े लोग, मॉडरेट लोग, जबकि हैरिस के यंग डेमोक्रेट्स हैं और यंग जो लोग हैं उन्हीं को Garbage बोल दिया है BIDEN ने। आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी गलती करी है BIDEN ने। गलती नहीं है दोस्तों, जानबूझकर काम किया गया है। इसलिए बोल रहा हूं बार बार, BIDEN ने कमला हैरिस के कैंपेन को सेबोटेज कर दिया, उसे उसके जीतने के रास्ते को और मुश्किल कर दिया है BIDEN ने। और BIDEN एक बहुत लंबी गेम खेल रहा है, खुद के पास टाइम नहीं है, लेकिन एक लंबी गेम खेलना उन्होंने शुरू कर दिया। ट्रंप के सपोर्टर्स को सपोर्ट कर दिया, उन्हें गालियां निकालकर। और वो एक काम और भी कर रहा है, जो डिसइल्यूजन मॉडरेट्स हैं, जो हैरिस को बहुत फार लेफ्ट देखते हैं, उनको भी अपील कर दिया। यानी कि उसने अपनी अपील को छोड़ा नहीं है, उसने कंट्री को जो डिवाइड किया हुआ है उसे इकट्ठा करने का काम कर दिया अपने पीछे। हो सकता है ये बोलें कि कमला हैरिस को रिजाइन कर देना चाहिए, मैं ही प्रेसिडेंट के लिए दोबारा खड़े होने वाला हूं। अमेरिका की इलेक्शंस में कुछ भी हो सकता है। यानी कि BIDEN ने एक ऐसा ट्विस्ट किया है एक स्ट्रेटजी के साथ थ्रू, जहां पर उसने कमला हैरिस को तो अंडरमाइन कर दिया and he is preventing her from becoming a future Democratic Party leader. वो क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि डेमोक्रेट्स का जीतना पैसे ही पहले ही बड़ा डिफिकल्ट था, ट्रंप के जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा प्रबल हैं अमेरिका के अंदर। और इसे पता है कि अगर हम हार गए तो कमला हैरिस, because एक प्रोस्पेक्टिव क्लाइंट थी जो कि प्रेसिडेंट की रेस के लिए खड़ी हुई है, अगर वो जीत जाती है तो वैसे उसकी जो पोजीशन है डेमोक्रेट्स के अंदर वो स्ट्रांग हो जाएगी, और अगर वो हार जाती है तो भी स्ट्रांग रहेगी। लेकिन शर्मनाक हार से अगर वो हारेगी, जैसे हिलरी क्लिंटन का जो फ्यूचर है वो जीरो हो गया, इसका भी जीरो हो जाएगा। तो BIDEN के दिमाग में है कि हारना तो है ही है, तो बुरी हार क्यों ना दी जाए ताकि मेरा दबदबा बना रहे सिटिंग प्रेसिडेंट होने के कारण। और कमला हैरिस हमेशा ही हिलरी क्लिंटन की तरह किताबों से गायब हो जाए। तो दोस्तों, एक तो ये हो गई कि इसलिए सारा का सारा जो ये स्यापा है BIDEN ने खड़ा कर दिया। जो मौके का फायदा ट्रंप ने उठाया है, उसने भी फन उठाना शुरू कर दिया BIDEN का। उसने बोल दिया BIDEN को पता है कि हम व्हाइट हाउस में आने वाले हैं और तुम और तुम्हारी हैरिस ये सड़कों पे तुम ही Garbage बनने वाले हो, और मैं अब Garbage ट्रक मैन के साथ खड़ा हूं और पूरे अमेरिका को मैं क्लीन अप करने वाला हूं। यानी कि उसने इनडायरेक्टली कमला हैरिस की वीकनेसेस को भी उजागर कर दिया। और ये सारे काम कब हो रहे हैं? ये हो रहे हैं final days of US elections. यानी कि BIDEN की लॉयल्टी अब कहां है ये आपके सामने है। वो है अमेरिकन एक्स प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ, और कमला हैरिस को हराने के लिए उसने कोई भी कसर नहीं छोड़ी है। This is interesting now. मैं खुद ट्रंप को सपोर्ट कर रहा हूं and I want this guy to come, क्योंकि इसके आते ही दुनिया में स्यापे खत्म होंगे, थोड़ी सी पीस इस दुनिया में आनी शुरू होगी। लेकिन ट्रंप के आने के बाद अमेरिका में सिविल वॉर भी शुरू होगा और इसीलिए चाइना के अंदर 4 तारीख से लेकर 9 तारीख तक नवंबर को जब अमेरिका में इलेक्शंस हो रहे हैं, पूरी की पूरी मशीनरी जो चाइना की है वो मिल रहे हैं और मिलकर 5 दिन के लिए वो स्ट्रैटेजी बनाने वाले हैं कि अब हम अमेरिका के साथ कैसे डील करेंगे। कमला हैरिस अगर आती है तो फाइल डिफरेंट खुलेगी और अगर ट्रंप आता है तो उससे एक ही काम होगा कि ये सारे फ्लड गेट्स खोल देंगे अपने आप को बचाने के लिए, क्योंकि ट्रंप ने पहले बोला है पहले दिन ऑफिस में बैठते ही मैं सबसे पहले चाइना की वाट निकालने वाला हूं। तो यानी कि अब चाइना के भी बुरे दिन आने वाले हैं ट्रंप के आते ही। भारत की स्टॉक मार्केट में उछाल आना शुरू हो जाएगा ट्रंप के आने के बाद, और दुनिया में जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं ये आपको पहले ही महीने में ये कम होते हुए दिखाई देंगे। ये जो Garbage पूरे दुनिया में BIDEN ने और डेमोक्रेट्स ने फैलाया है, ये Garbage को सफाई अब ट्रंप ही करेगा और इसका रास्ता जो BIDEN ने खुद ही खोल दिया। Thank you. जय हिंद, वंदे मातरम।